Okay so welcome back. आज का वीडियो का टाइटल थंबनेल आपने पढ़ ही लिया होगा और काफ़ी सारे लोग सिर्फ वो टाइटल और थंबनेल देखकर ही आए होंगे कि उनको वो जवाब सुनना है जो मैं आज बोलने वाला हूँ, जो मैं आज देने वाला हूँ। तो फ़िक्र मत करो, बहुत बढ़िया तरीके से जवाब दूंगा ताकि आप लोगों की जितनी भी शंकाएं, जितनी भी आपके अंदर मेरे लिए नफ़रत कूट कूट के भरी है, वो सब आज ख़त्म होने वाली है। मैं क्यों बात कर रहा हूँ इस चीज़ के ऊपर? वैसे तो आप लोग मुझे रोक ही लेते हो कि सैम भाई क्या ज़रूरत है देने की, इन चीज़ों में मत पड़ो, तो मैं छोड़ देता हूँ। लेकिन पता है क्या हो रहा है कि पहले दो थे, फिर चार हुए, फिर चार से दस हुए, दस से बीस हुए, बीस से पचास हो गए। अब पता नहीं ऐसा हो गया कि वो मुझे जानते भी नहीं है ढंग से, मुझे मिले भी नहीं है, लेकिन उनके लिए मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंसान बन गया हूँ। अब मैं जवाब नहीं दे रहा हूँ तो शायद हो सकता है कि उनको लगता होगा कि ये जवाब नहीं दे रहा है तो इसीलिए ये होगा भी। तो कभी-कभी पता क्या होता है, चुप रहने से बात और जो पानी है वो सर के ऊपर से निकल जाता है, तो कभी-कभी बोल देना चाहिए। तो आज मैं उसी बारे में बात करने वाला हूँ कि ये चीज़ें क्यों हो रही है और लोग मुझे आजकल नेगेटिव बोलने लग गए हैं, लोग मुझे आजकल ये बोलने लग गए हैं कि मैं किसी और की कामयाबी देखकर जल रहा हूँ। कुछ लोग तो बहुत गंदा बोल रहे हैं, गालियाँ लिख रहे हैं दूसरे की वीडियोस में जाके मेरा नाम लेके, इवन वो भी यूट्यूबर ही हैं, ठीक है। ये लोग ऐसा काम कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि मैं उनको कोई जवाब नहीं दे रहा हूँ, मैं उनको कोई रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ ढंग से और उनको you know entertain नहीं कर रहा हूँ, तो इसीलिए उनकी ये ना चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। ये चीज़ें क्यों हो रही हैं? क्योंकि आप सब जानते ही हो कि अभी हमारा चैनल थोड़ा सा डाउन चल रहा है, व्यूज़ काफ़ी कम आ रहे हैं, मतलब उतने कम आ रहे हैं जब हमारे पाँच छः हज़ार सब्सक्राइबर हुआ करते थे तब इतने व्यूज़ आया करते थे जितने आज आ रहे हैं। तो शायद इसी चीज़ को लेके ना वो जजमेंट किया जा रहा है कि मैं शायद किसी के व्यूज़ देख के, किसी की you know कामयाबी देख के जल रहा हूँ और मुझे मतलब समझ जाओ कि इस चीज़ से ही रिलेटेड वो काउंट हो रहा है। तो अब मैं कैसे प्रूव करूं? अगर मैं अभी डिफेंड करूं कि नहीं भाई मुझे कोई नहीं फ़र्क पड़ता क्योंकि मेरे पास बढ़िया कार है, मेरे पास सब कुछ है, मैं क्यों किसी की कामयाबी से जलूँगा? तो शायद ये ना, ये जस्टिफिकेशन शायद ढंग से समझ नहीं पाओगे आप लोग और आप लोगों को लगेगा कि डिफेंड कर रहा है। तो अभी एक काम करो, अभी ना स्क्रीन के ऊपर जितने भी अगर आप लोग मेरे से नफ़रत करते हो या जो भी है, आप, आप लोग भी अभी स्क्रीन पे ना दो नाम आ रहे हैं, sorry about the second word, but जो दो नाम आ रहे हैं उसमें से एक नाम को आप चूज़ करो और अपने मन में अच्छे से उसको रट लो। अब मैं एक वीडियो प्ले करने वाला हूँ, आपको वो वीडियो देखनी है और जो आपने वर्ड चूज़ किया है वो आपको अपने ध्यान में रखना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं।
Oh, fuck! Those were vintage! It's okay.
All right, go ahead. I don't care. They're a dime a dozen.
देख लिया आपने, आपको शायद आपको आपका जवाब मिला होगा। लेकिन अब आपको क्या करना है, दोबारा से सेम वर्ड दे रहा हूँ, लेकिन जिसने जो वर्ड चुना था अब वो उसका अपोजिट चूज़ करेगा। एक बार अच्छे से चूज़ कर लो, अपोजिट वर्ड चूज़ करना है और दोबारा से जो मैं वीडियो प्ले करने वाला हूँ वो देखना है। आप चाहे तो फॉर बैक करके वही वीडियो देख सकते हैं या फिर मैं उसी क्लिप को दोबारा प्ले कर रहा हूँ, ठीक है। अपोजिट वर्ड चूज़ कर लो और क्लिप को देखो।
Oh, fuck! Those were vintage! It's okay. All right, go ahead. I don't care. They're a dime a dozen.
तो समझ आई आपको बात? आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। और जिन लोगों को नहीं समझ आई, एक बार दोबारा जाओ और ये चीज़ दोबारा से करके देखो, आपको आपका जवाब मिल जाएगा। अब इससे ज़्यादा सफाई मैं आपको नहीं दे सकता। और जिन लोगों को थोड़ा बहुत नहीं समझ आया, मैं फिर समझा देता हूँ कि मैंने दो, जो दो वर्ड दिए थे उसमें से जो वर्ड आपने चूज़ किया और आपने जो वीडियो देखी, आपको उस वीडियो में वही नाम सुनाई दिया। और जब आपने चेंज किया वर्ड, आपने जब वही क्लिप दोबारा देखी तो आपने जो चेंज किया वर्ड था आपको फिर वही सुनाई दिया। तो समझिए मेरे कहने का मतलब आप कि जब कोई एक बंदा सामने वाले को नेगेटिव बोलता है तो दूसरा बंदा उसका कमेंट पढ़ता है। कमेंट पढ़ने के बाद क्या होता है कि जब वो बंदा मुझे देखेगा ना तो उसका कमेंट का इफ़ेक्ट उस बंदे के ऊपर दिखेगा और जो भी मैं बात बोल रहा हूँ, जो भी मैं बात कहना चाह रहा हूँ, समझाना चाह रहा हूँ, वो बात उसको नेगेटिव ही दिखेगी। और इस तरीके से ये चीज़ें ना बढ़ती जाती हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। और चाहे मैं कोई भी सलाह दे रहा हूँ ना, तो वो चीज़ भी सबको नेगेटिव नज़र आएगी, क्योंकि जिस बंदे ने मेरे को नेगेटिव बोल दिया उसने अपना जो प्रभाव है वो बाकी लोगों पे डाल दिया और वो नेगेटिव वर्ड पहुंच गया। और जितने लोग मुझे पॉजिटिविटी से देखते हैं तो मैं कोई भी सलाह दूंगा, मैं कोई भी जवाब कुछ भी बोलूँगा तो वो उनको मेरी बात ना पॉजिटिव ही दिखेगी, क्योंकि एज ए इन्फ्लुएंसर होते हुए मैं नहीं चाहूँगा कि कभी किसी के साथ कोई बुरा हादसा हो, बुरी चीज़ हो या फिर किसी का कोई नुकसान हो, तो मैं नहीं चाहूँगा। तो वही चीज़ रखते हुए मैंने सोचा कि आज का वीडियो बनाते हैं और शुरुआत में ही हेटर्स को जवाब दे देते हैं। तो उम्मीद करता हूँ सबको जवाब मिल गया होगा कि भैया अपन किसी की कामयाबी से, किसी के you know subscriber देख के, किसी के व्यूज़ देख के अपने को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अपन अच्छी खासी एज में हैं, अपन ने अच्छी खासी ज़िंदगी जी है, मैंने हर तरह की ज़िंदगी जी है, तो मुझे किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस दिन फ़र्क पड़ने लगेगा उस दिन मैं वो Riding With Peace का नाम चेंज करके ना डेविल विथ पीस रख दूंगा। फिर उसके बाद जो कंटेंट चलेगा, व्यूज़ भी आएंगे, पैसे भी कमेंगे, लेकिन इंसानियत मेरे अंदर से ख़त्म हो जाएगी। तो वो इंसानियत ख़त्म ना हो तो इसीलिए प्यार से जवाब दिया है, समझदार को इशारा काफ़ी।
चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अब बढ़ते हैं अगले सेशन में क्यू एन ए वीडियो के साथ। Welcome back to my YouTube channel, my name is Sam और आप देख रहे हैं Ridingwithpeace. तो शुरू करते हैं आज का वीडियो अब सेकंड पड़ाव में क्यू एन ए के साथ। तो काफ़ी सारे लोग ना मेरे से बहुत सारे सवाल करते रहते हैं, तो मैं कभी कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाता क्योंकि ज़्यादातर जो ट्रैवल होता है वो उसमें नेटवर्क की कमी होती है या अपनी बॉडी थकी होती है, अपन शूट करने में ज़्यादा टाइम लगा रहते हैं तो कभी रिप्लाई नहीं कर पाते और आप लोगों के सवाल वो सवाल ही रह जाते हैं, फिर वो सवाल थोड़ा गुस्से में बदल जाता है, लेकिन हेट में नहीं बदलता, गुस्से में बदल जाता है। तो मैंने सोचा कि आज ये प्रॉपर वीडियो बनाई दी जाए ताकि आपके सवालों के जवाब भी मिल जाए और अपन आगे आगे धीरे धीरे करके और अच्छी अच्छी वीडियो भी बनाते जाए ताकि आपके नए सवाल दोबारा से बन जाएं। तो शुरू करते हैं फिर आज का पहला सवाल। देखो पहला सवाल जो है वो थोड़ा सा अटपटा है, लेकिन काफ़ी सारे लोग कमेंट भी करते हैं कि सैम भाई आपके साथ कभी कोई हादसा या फिर कोई गलत एक्टिविटी या फिर आपके साथ कुछ सीन हुआ है जब आप Camping करते हो, क्योंकि आप अकेले रुकते हो और जंगल में तो you know काफ़ी सारी नेगेटिव चीज़ भी होती है, पॉजिटिव भी होती है तो नेगेटिव भी होती है, तो कभी आपके साथ कुछ हुआ है? तो देखो वैसे तो मेरे साथ मैं जितनी बार भी Camping करता हूँ तो मैं ज़्यादातर इग्नोर ही कर देता हूँ, लेकिन अभी ये लास्ट मतलब last to last second last camping की बात है जब मैं अभी नीति विलेज गया था सुलक्ष भाई के साथ में। तो जब ऑलमोस्ट पूरा वीक कंप्लीट हो गया था तो सारे लोग निकल गए थे, तो मैंने सोचा था कि वहाँ से अपनी सोलो जर्नी शुरू करूँगा और सोलो जर्नी में फिर मैं Camping करूँगा आगे। तो पहली रात जब मैंने वहाँ बिताई, जहाँ पे आपने देखा होगा वो वीडियो ख़त्म हुई थी, वहाँ पे मैंने अकेले दो दिन बिताए थे वहाँ पे। तो जिस दिन सारे लोग निकल गए थे तो उस रात मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ था कि आज भी मेरे को यकीन नहीं होता है। अभी सोचता हूँ उस बारे में कि क्या वो सच था या नहीं, क्योंकि जो भी हुआ था मैं आधा जागा हुआ था और आधा सो रहा था, तो मुझे नहीं पता कि वो रियलिटी में हुआ है या क्या हुआ है। लेकिन सुबह जब मुझे सिम्टम्स आ रहे थे वो मुझे लगा कि शायद रात को मेरे साथ कुछ हुआ है। तो मैं टेंट के अंदर सो रहा था रात को आराम से एडिटिंग वगैरह करके, एक डेढ़ बजे तक मैंने एडिटिंग की थी, फिर मैं सो गया था। और उसके बाद सुबह के करीबन तीन से सवा तीन के बीच में मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि ऐसा लगा कि कोई ना जानवर, कुत्ता टाइप का जानवर गाड़ी पे चढ़ के आया है और जो टेंट है अपना वेस्ट वेस्ट शेप वाला खुलता है, खिड़की से मतलब ऑनिंग के ऊपर चलते हुए खिड़की से एंटर किया है। लेकिन मेरी जो खिड़की थी, विंडोज़ थी, कपड़े वाला टेंट होता है वो वो टोटल क्लोज थी। लेकिन जो मुझे याद है वो मेरी खिड़की से अंदर आया है और मेरे सर पे आके बैठ गया है। और उसके बाद जैसे कुत्ता काटना शुरू करता है ना ऐसे मुंह से, लेकिन पूरा ऐसे पकड़ के नहीं, इस तरीके से बकोटता है, तो वो मेरे साथ सर के ऊपर होने लगा।
और उसके बाद क्या हुआ कि थोड़ी देर बाद मुझे नहीं पता कि क्या हुआ कि वो कुत्ते की जगह ना वो कुछ और बन गया वहाँ पे, मतलब कोई लेडी बन गई। मैं कोई वहम नहीं फैला रहा हूँ, लेकिन जो मेरे शायद हो सकता है ये सपना भी हो या कुछ भी हो सकता है, वो एक काले कपड़े में बिल्कुल कवर में कोई लेडी बन गई और जो मुंह से वो काट रहा था उसकी जगह उसके नाखून हो गए। तो उसी टाइम ही मेरी थोड़ी देर बाद मेरी आँख खुली, आँख खुली तो कुछ नहीं था वहाँ पे। फिर मैं सोया नहीं, मेरे साथ मतलब जब यही चीज़ हुई तो मेरे दिमाग में चलता रहा और मैं लेटा रहा। बाहर मैंने खिड़की खोल के देखी तो मुझे कुछ भी नहीं दिखा, सब नॉर्मल था, कुछ भी नहीं था। और उसके बाद फिर अगले दिन सुबह उठा, फ्रेश हुआ, मैंने अपना गाड़ी पैक करी। फिर मैंने सोचा कि उसी के बगल में काफ़ी बड़ा ग्राउंड था, तो मैंने सोचा वहाँ पे एक बढ़िया वाली Camping वीडियो शूट करता हूँ। तो मैं जब अपनी गाड़ी वहाँ लेके गया तो मुझे वहाँ पे मिले स्नो लेपर्ड के, स्नो लेपर्ड के बोलूँ, लेपर्ड के बोलूँ या किसी बड़े जंगली कुत्ते के बोलूँ, मुझे वहाँ पे पाँव के निशान दिखे और वो पाँव के निशान आ रहे थे मेरी गाड़ी के पास में। तो ये जब मैंने चीज़ देखी तो मेरे होश उड़ गए। और उस टाइम पे जब मैं Camping करने का सोच रहा था, मैं बहुत देर तक कुर्सी लगा के बैठा रहा और आसपास के एरिया में कुछ भी नहीं था, ना कोई बंदा, दूर दूर तक कुछ नहीं था, टोटल जंगल था। आसपास बिल्डिंग्स बनी हुई थी कंस्ट्रक्शन साइट की, लेकिन वो बंद पड़ी थी स्नोफॉल होने की वजह से। और उस दिन काफ़ी ना हैवी स्नोफॉल दिखा भी रहा था। तो पता नहीं क्यों मेरे साथ उस दिन ऐसा हुआ कि मैं हमेशा कैंप साइट पर रुक जाता हूँ, मेरे साथ मेरे को कभी भी डर उस तरीके का लगे नहीं, लेकिन उस दिन उस दिन मैंने अपना सामान पैक किया और मैं सीधा दिल्ली आ गया। और जब दिल्ली आया तो आने के बाद मैंने देखा तो मेरे को सर के ऊपर स्क्रैचेस पड़े हुए थे, मेरे को दर्द हो रहा था यहाँ पे। अब मुझे नहीं समझ आया कि ये क्या चीज़ है, वो क्या चीज़ थी, वो क्या था मेरे साथ में, मुझे नहीं समझ आया। लेकिन रात थी, बात थी, अब वो सपना था, रियलिटी थी, अब वो सर में दर्द किस वजह से हो रहा था, नो आइडिया। तो ये मेरे साथ पहली बार, पहली बार नहीं दूसरी बार हादसा हुआ है। पहली बार तो मैंने देखा था, वो मैं वीडियो बना चुका हूँ, और दूसरी बार मेरे साथ में ये हुआ है। तो ऐसे काफ़ी सारे इंसिडेंट मतलब छोटे-छोटे हुए हैं, लेकिन जो मेरे साथ ये बड़ा हादसा हुआ ये लास्ट दो Camping पहले ही था। उसके बाद से फिर मैं जा ही नहीं पाया हूँ ढंग से Camping पे। तो पहले इस सवाल का जवाब मैंने आपको दे दिया है कि मेरे साथ Camping में ऐसा हुआ।
ओके, तो दूसरा सवाल हम लोग बात करते हैं। दूसरा सवाल है कि सैम भाई आप बार बार उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश ही क्यों जाते हो, इंडिया में इतनी सारी जगह है, वहाँ Camping क्यों नहीं करते हो? तो देखो सीधा सा जवाब है यार, Camping करने में ना पहाड़ों में मज़ा आता है और पहाड़ों में क्योंकि ठंड होती है, सर्दी होती है, अच्छे कपड़े पहने मिलते हैं, वेदर अच्छा मिल जाता है और वो सीनरी और उसके मज़े ले पाते हैं। मतलब Camping रिवर साइड और पहाड़ों में की जाए वो ज़्यादा बेस्ट है। अगर मैं डाउन में कहाँ करूँगा Camping, एक बात बताओ कहाँ करूँगा? केरला की तरफ जाऊँगा, गोवा में जाऊँगा तो वहाँ इतनी गर्मी पड़ती है कि बंदा पसीने पहुँच पहुँच के हालत ख़राब हो जाती है। अभी मैं गया था कुछ महीनों पहले गोवा, कोशिश करी थी मैंने वहाँ Camping करने की, लेकिन यार इतनी गर्मी थी, मट्टी इतनी लाल मिट्टी थी कि मतलब यार वो इरिटेशन हो रही थी Camping करने में, वो फ़न नहीं था Camping करने का। हाँ, Campervan है अगर आपके पास पूरी एसी वाली तो आप इंजॉय कर सकते हो, otherwise bike camping, ground camping तो मैं तो किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा। Camping का मज़ा तो सिर्फ पहाड़ों में जहाँ पे ठंडा वेदर हो। और अब बात आती है नॉर्थ ईस्ट की, तो यार असम वगैरह उस तरफ जाके Camping करना यार थोड़ा सा टफ़ है, क्योंकि यहाँ से दो ढाई हज़ार किलोमीटर पड़ता है। फिर वहाँ पे थोड़ी सी लैंग्वेज भी चेंज हो जाती है, तो वहाँ पे आ, समझाना भी थोड़ा मुश्किल होता है। फिर उस जगह पे ज़्यादातर ना आर्मी कैंट एरिया है, तो वहाँ पे Camping करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। मैं गया था सिलीगुड़ी, तो सिलीगुड़ी और वो गुरुदोंगमार लेक, तो वहाँ पे मैं कुछ लिमिटेड ही Camping करवाया, क्योंकि सारी जगह पे रिस्ट्रिक्शन थी, पुलिस वालों ने भगा दिया था, क्योंकि रात को हाथी का भी डर था, सांप का भी डर था, बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन थी, तो इसलिए उस तरफ जाके Camping करना थोड़ा सा मुश्किल है। हाँ, सपोर्ट मिल पाएगा लोकल का तो मैं ज़रूर कर लूँगा, अदरवाइज़ ऐसे जाके Camping करना, फिर ढाई हज़ार किलोमीटर जाके Camping करना, दस दिन में वापस आना, डजेंट मेक सेंस। तो इसीलिए अपन उत्तराखंड और हिमाचल ही जाते हैं ज़्यादातर Camping करने। ओके, तो आते हैं अब तीसरे क्वेश्चन पे, जो काफ़ी सारे भाई लोग आजकल कमेंट करते हैं कि सैम भाई आप इतने खर्चा क्यों करते हो Camping करने के लिए, इतने महंगे इक्विपमेंट्स क्यों खरीदते हो, और कुछ लोग कमेंट करते हैं साथ में कि आप Show Off भी करते हो। यार देखो, मैं जो Camping करता हूँ ना, अकेले करता हूँ, मेरे साथ काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, और मैं जिस पोजीशन में जाता हूँ, जिस सिचुएशन में जाता हूँ, जिस माइनस टेम्परेचर में जाता हूँ, वहाँ सच में इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, और वो भी ओरिजिनल इक्विपमेंट्स। और आपको पता है कि ओरिजिनल चीज़ें सारी महंगी आती हैं, सस्ती नहीं आती हैं, और सस्ते जुगाड़ में जाओगे तो जान से मतलब जान से हाथ धो बैठोगे और, और कुछ नहीं है। तो इसीलिए मैं महंगी चीज़ें ख़रीदता हूँ ताकि अपने पास सारी चीज़ें हों, अपने को वो चीज़ें धोखा ना दें और अपन अच्छे से उस Camping वाली चीज़ को जो हम करने जा रहे हैं वो अच्छे से इंजॉय करके आएँ।
बात रही Show Off की, यार देखो सीधी सी बात है, वो Show Off नहीं है। अब जैसे मेरे हाथ में ये आईपैड है, ठीक है, अगर ये अगर विंडोज़ आईपैड होगा नॉर्मल वाला तो आपको ये Show Off नहीं लगेगा, लेकिन अगर यही आईपैड मैंने हाथ में पकड़ा और यही एप्पल का है तो आपको वो Show Off दिखेगा, क्योंकि महंगी चीज़ है। तो इसमें पता है क्या है, कुछ नहीं है, वही सेम वाली बात है जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिया कि आप जिस नज़रिए से देखोगे आपको वो चीज़ वैसे ही नज़र आएगी। अगर आप उस नज़रिए से देखो कि भाई यार हाथ में आईपैड पकड़ा है, Show Off कर रहा है, तो आपको वो Show Off लगेगा। लेकिन मेरे लिए ये रेगुलर चीज़ है यूज़ करने वाली, मेरे लिए ये Show Off नहीं है। तो इसीलिए अपन इक्विपमेंट्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं ताकि अपने को अच्छा आउटपुट मिल सके। ओके, तो फोर्थ क्वेश्चन भैया, फोर्थ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो मेरा फेवरेट है, तो इसीलिए मैंने उसको थोड़ा सा अपने वे में भी मॉडिफाइड किया है और आप लोगों के जो सवाल है उसको भी मिक्स कर दिया है कि आपकी नज़र में Camping क्या है, Camping किसे कहते हैं, और आप इतना सामान लेकर जाते हो तो उसे Camping थोड़ी बोलते हैं, लग्जरी Camping वाली बात हो रही है। तो ये वाले कमेंट भी बहुत सारे आते हैं कि मैं इतना सारा सामान लेके जाता हूँ वो कोई Camping थोड़ी ना है। तो देखो Camping होती है चार तरह की। पहली Camping होती है सर्वाइवल Camping, जिसमें हम लोग ट्रैक करते हैं। ट्रैक में मिनिमलिस्टिक हमें सामान लेके जाना होता है, लिमिटेड जितना हम लोग कैरी कर सकते हैं। ट्रैक करते हैं, एक हमें पॉइंट होता है जहाँ पे हमें पहुँच के सबमिट करना होता है, फिर हम लोग वहीं से वापस आते हैं और उतने बीच में कोई भी चीज़ नहीं होती है, कोई भी सहूलियत नहीं होती है। काफ़ी सारे ट्रैक्स पे, आजकल तो कुछ ट्रैक्स पे आपको ढाबे वगैरह मिल जाते हैं, लेकिन काफ़ी सारे ट्रैक्स पे आपको ये चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो अपने को ना पूरी प्रिपरेशन करके जाना होता है। तो वो होती है आपकी सर्वाइवल Camping, जिसमें हमें मिनिमम सामान लेके जाना होता है और Camping करनी होती है। तो वो जैसे मैंने करेरी लेक किया था, उससे पहले भी काफ़ी सारे ट्रैक किए थे, तो वो थी सर्वाइवल Camping. फिर आती है सेकंड आपकी पिकनिक वाली Camping. पिकनिक वाली Camping तो लाइक ये हो गया कि आप अपनी फैमिली को गाड़ी में बिठा रहे हो, आपने Camping का सामान डाल लिया, आप गए ट्रैवल पे, आपने बीच में खाना बनाया, कहीं रुक के खाया, वादियों के नज़ारे लिए और फिर शाम को आके आप होटल में रुक गए। ये होती है पिकनिक Camping. तीसरी Camping होती है Budgetcamping. Budgetcamping होती है कि लाइक कि आपने जैसे कि अभी आपको लद्दाख जाना है, ठीक है, लद्दाख पूरा आने जाने का खर्चा है एक लाख रुपए और आपकी जेब में है पचास हज़ार रुपये, लेकिन घूमना है, शौक है, पूरा करना है, तो उसमें क्या करते हैं कि अपन Camping का सामान डाल लेते हैं। तो अपन ट्रैवल करते हैं, जहाँ भी हमें जगह मिलती है, रोड पर जगह मिल गई हमें, या फिर कहीं भी ढाबे के आगे जगह मिल गई, या फिर किसी होटल के ग्राउंड में जगह मिल गई, या फिर कहीं भी जगह मिल गई, वहाँ पे हमने अपना तंबू गाड़ा, खाना बनाया, सो गए और अगले दिन आगे बढ़ गए। और कभी कभार हमने अपने होटल ले लिया रिफ़्रेश होने के लिए। वो वो होती है आपकी Budgetcamping. अब आती है लास्ट में ओवरलैंडिंग, जो मेरी फेवरेट है। तो मैं तो करता हूँ या तो पहली या फिर ये फोर्थ नंबर वाली। ओवरलैंडिंग में क्या होता है, जिसमें बोलते हैं कि इतना सारा सामान लेके जा रहे हैं आप। देखो ओवरलैंडिंग का मतलब हो गया कि आपने एक व्हीकल बनाया अपना प्रॉपर, उसके अंदर आपने सारी सहूलियत, घर वाली सारी सहूलियत रख ली है। फिर आप एक अच्छी लोकेशन पे नेचर के बीच में जा रहे हो, जंगल के बीच में बैठ रहे हो, दो तीन दिन आप रिलैक्स कर रहे हो, फिर उसके बाद वहाँ से निकल के आप किसी और लोकेशन पे जहाँ पे आसपास कोई ना हो, वहाँ पे आप जाके अपनी Camping कर रहे हो। लेकिन सुविधा आपके पास सारी है, चाहे आपके पास बड़ी Campervan है, चाहे आपके पास छोटी Campervan है, लेकिन आप नेचर के बीच में जाके बैठ रहे हो, उसमें कोई भागा दौड़ी नहीं होती, उसमें कोई सर्वाइव करना नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता, सब आपके पास होता है और आप इंजॉय करते हो नेचर को, that's it. इसके अलावा कुछ नहीं है, उसे बोलते हैं ओवरलैंडिंग। तो ये मेरी फेवरेट है, तो मैं तो पहली करता हूँ या फोर्थ। तो मेरी नज़र में Camping पहली वाली है और ये लास्ट वाली है, चाहे मैं उसे बाइक से करूँ, चाहे मैं उसे इसुजू से करूँ, चाहे मैं उसे Campervan से करूँ, या फिर मैं अपने बैग पे कंधा टांग के हिच हाइकिंग करते हुए Camping करूँ। तो बस ये मेरी नज़र में Camping है। अब आते हैं सबसे मेन इंपॉर्टेंट वाली चीज़ पे, जो ऑलमोस्ट सारे लोगों का सवाल रहता है कि सैम भाई आपकी यूट्यूब की इनकम कितनी है, आप कितना कमाते हो और ब्रांड से कितने पैसे लेते हो, आप कितना कर कमा लेते हो। देखो सच बताऊं, लास्ट तीन चार महीने, अभी दो तीन महीने से तो मैं बेड पे ही लेटा हूँ, और तो दो तीन महीने से तो वीडियो ही नहीं डाली है, तो कोई इनकम नहीं है यूट्यूब से, ज़ीरो इनकम है यूट्यूब से। मतलब अगर हंड्रेड डॉलर भी आ रहे तो वो कोई इनकम नहीं है मेरे लिए। तो अभी तो ज़ीरो इनकम चल रही है, तीन महीने से मैं बेड पे हूँ ऑलमोस्ट, और उसे तीन महीने से अपन थोड़े से डाउन, मतलब व्यूज़ लिमिटेड आ रहे हैं लेकिन वीडियोज़ ही नहीं डल रही हैं, चार पांच वीडियो मैं डाल रहा हूँ, तो उससे क्या इनकम होगी आप खुद ही सोच लो। तो ऑलमोस्ट छः महीने से तो अभी मैं बिल्कुल मतलब समझ लो कि यूट्यूब से कोई सहारा नहीं है। लेकिन जो ये आपकी क्या कहते हैं ब्रांड, ब्रांड से भी जब ये चीज़ें सारी डाउन होगी, वीडियोस कम हो गई, तो ब्रांड भी जनवरी से सारे डिस्कनेक्ट हो चुके हैं, क्योंकि कॉमन सी बात है, आपके व्यूज़ होंगे अच्छे, आपकी रीच अच्छी होगी, आपके पास ऑडियंस अच्छी वाली होगी, तो आपके पास ब्रांड आएगा। अगर आपके पास कुछ नहीं होगा तो आपके पास ब्रांड नहीं रहेगा। तो अभी तो छः महीने से तो कुछ भी नहीं है, अपन जो सेविंग्स है उसी से काम चल रहा है। अभी अभी अपनी जो हालत ख़राब हो रही है उसी सिर्फ जो हमारे बचे हुए पैसे हैं उन्हीं से चल रहा है। तो अभी तो नहीं है, लेकिन छः महीने पहले की मैं आपको बात बता देता हूँ। छः महीने पहले मेरी इतनी इनकम थी, एक ब्रांड के पैसे से इतनी थी कि जो रिलायंस शोरूम में कोई मैनेजर होता है ना, तो जो उसकी सैलरी होती है, समझ लो उतनी मेरी एक ब्रांड से एक वीडियो की कमाई थी। और बाकी जो यूट्यूब से आ रही थी वो भी ठीक ठाक कमाई थी, मतलब बढ़िया चल रहा था। ये नहीं बोलूँगा कि लॉस चल रहा था, बढ़िया चल रहा था बहुत। तभी अपन इतनी सारी चीज़ें अफोर्ड कर पा रहे हैं। अब इनकम नहीं होगी तो भैया नहीं कर पाएंगे अफोर्ड, इनकम होगी तो ये अफोर्ड कर पाएंगे, सीधा सा सिंपल सी बात है। तो इसी से रिलेटेड एक और सवाल है कि सैम भाई आप अपनी चीज़ों से कितना प्यार करते हो और उनकी क्या अहमियत है आपकी ज़िंदगी में। देखो, जो मेरी ये चीज़ें रखी हैं, गाड़ी खड़ी है, बाइक खड़ी है, हाँ पहले वाली निम्बस से प्यार था क्योंकि यार पहली बाइक थी वो मेरी बड़ी लाइफ की, उससे पहले बहुत सारी बाइकें रही हैं और स्कूटर भी रहे हैं, लेकिन वो पहली बाइक थी जिसने मेरे को काफ़ी कुछ सिखाया, तो इसीलिए उससे प्यार हो गया था। लेकिन उसके बाद जब वो गई है उसके बाद मेरे को किसी भी चीज़ से प्यार नहीं है। मेरी ज़िंदगी में आईपैड हो ना हो, मेरी ज़िंदगी में ये सारा सिस्टम हो, इसुज़ु हो ना हो, मतलब मेरे को कोई अहमियत नहीं है इन चीज़ों की। हाँ, मुझे जो काम करना है, अगर मेरे को कहीं जाना है तो उसके लिए मेरे पास सहूलियत होनी चाहिए, वो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट रखता है कि मुझे कहीं जाना है, मुझे मेरी फैमिली को कहीं लेके जाना है, तो वो मेरे पास चीज़ होनी चाहिए, वो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट तब रखता है, चाहे वो स्कूटर हो, चाहे बाइक हो, चाहे वो ऑटो हो, चाहे वो ओला कैब हो, चाहे कुछ भी हो, तो मेरे लिए वो चीज़ इंपॉर्टेंट रखती है। ये चीज़ें मेरी लाइफ में कोई इम्पॉर्टेंट नहीं रखती हैं। अब आते हैं एक फाइनल क्वेश्चन पे कि अगर किसी को यूट्यूब करना हो और अपना फ्यूचर बनाना हो तो क्या करना चाहिए और किन किन इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, सजेशन दो। ये भी बहुत सारे सवाल आते रहते हैं, तो मैंने सोचा कि इसको लास्ट में देता हूँ मैं ये जवाब कि अगर किसी को यूट्यूब करना हो तो। देखो, यूट्यूब करना कोई बड़ी बात भी नहीं है और कहे तो बहुत बड़ी बात भी है, ठीक है। सबसे पहले अपने माइंड में आपको सेट करना है कि आपको यूट्यूब करना किस तरीके से है। आपको नंबर्स के लिए यूट्यूब करना है या आपको अपने टाइम पास के लिए यूट्यूब करना है या फिर अपना करियर बनाने के लिए यूट्यूब करना है, तो ये सबसे पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि टाइम पास कर रहे हो आपकी, मैं पहले टाइम पास करता हूँ, चला तो देख लेंगे, नहीं तो कोई बात नहीं है, तो ऐसे नहीं चलता आज की डेट में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है आपको यूट्यूब करना किस लिए है। दूसरी चीज़, फिर अगर आपने डिसाइड किया कि भैया मुझे अपना करियर बनाना है, ठीक है, तो आपको उसके लिए करियर बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक चुनना पड़ेगा जरिया कि आपको ट्रैवल करना है या फिर आपको बैठ के रोस्टिंग वीडियो बनानी है, गेमिंग वीडियो बनानी है, क्या करना है आपको वो डिसाइड करना है। देखो, ट्रैवल जो पार्ट है वो सबसे महंगा है यूट्यूब के अंदर, आपके बहुत पैसे लगते हैं, कभी-कभी आपका आउटपुट नहीं आता, आपके पैसे इन्वेस्टमेंट हो जाती है और आपका लॉस हो जाता है। जैसे मैं नेपाल गया था, नेपाल मेरा पूरा लॉस गया, मेरा लगभग एक लाख रुपए लगे थे और उसमें से आउटपुट सिर्फ चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये आया था, that's it. तो मेरा वो पूरा पैसा बर्बाद हो गया था। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगा, अगर आपको यूट्यूब करना है आज की डेट में तो आपको जैसे ही सिटिंग कंटेंट है इसके ऊपर वर्क करो, क्योंकि आजकल यही चल रहा है। अब ये चार साल पहले वाला ज़माना नहीं है, दो साल पहले वाला ज़माना नहीं है, बहुत फास्ट हो गया है। हर घर में से चार यूट्यूबर निकल रहे हैं, चार इन्फ्लुएंसर निकल रहे हैं, कंपटीशन बहुत टॉप नॉच हो गया है, एडिटिंग लेवल बहुत टॉप नॉच हो चुका है, बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं, तो इसीलिए अभी कंपटीशन बहुत जा रहा है। तो आप ऐसा सिटिंग कंटेंट बनाएं वो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि ट्रैवल में अब गिने चुनी छपरी चीज़ें चल रही हैं, अगर वो भी ज़्यादा दिन का काम नहीं है, वो भी कुछ कुछ टाइम में वो भी डेड हो जाएंगी। आ, क्योंकि रोज़ लद्दाख के पचास व्लॉग आ रहे हैं, रोज़ मनाली के पचास व्लॉग आ रहे हैं, रोज़ जांस्कार के पचास व्लॉग आ रहे हैं, तो उसमें से जो ज़्यादा छपरीपन करेगा उसके व्यूज़ आएंगे, क्योंकि अभी टोटल डिसेंट कंटेंट वाले लोग बैठे हुए हैं। दो तीन चैनल के नाम बता देता हूँ। पहला इंडिया इन मोशन, मैं उनको फॉलो करता हूँ, उनको देखता हूँ। अभी वो भी उनके भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। एक साल से एक साल से उन्होंने मतलब मतलब उसके पाँच छः वीडियो डाले होंगे, उस पर भी एक आध वीडियो पे व्यूज़ है, बाकी बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं है। ना के मतलब जितनी मेहनत है ना, मेहनत के हिसाब से तो वो है ही नहीं। एक चैनल और है रोनी एंड बाटी, आपने भी सुना होगा, उनके पहले व्यूज़ बहुत आते थे, उनकी फिल्मोग्राफी, उनकी कंटेंट क्रिएशन, उनकी स्क्रिप्ट मतलब बहुत बहुत नेक्स्ट लेवल है। लेकिन आजकल देखा जाए तो उनके उनको उनके भी उस हिसाब से व्यूज़ नहीं आ रहे जिस हिसाब से उनकी मेहनत है। तो यही मैं बोलूँगा कि अभी मेहनत करने वालों के कोई व्यूज़ नहीं है, सिर्फ छपरी कर जो काम करें उनके व्यूज़ हैं। तो कंटेंट ऐसा बनाओ कि आपका वो आज के लेवल के हिसाब से चल जाए। बाकी इक्विपमेंट की क्या ज़रूरत पड़ती है, देखो कुछ चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका बजट है तो एक आईफोन 11 प्रो मैक्स ले लो, एनफ है, उसी में आपका सारा काम हो जाएगा, आपको एक्स्ट्रा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा एक वायरलेस माइक ले लो होली लैंड का, कुछ आठ दस हज़ार रुपये का वो आएगा, डेट्स इट, आपका इसमें आपका काम हो जाएगा। आप बढ़िया वीडियो बना सकते हो, चाहे ट्रैवल की बनानी हो, बैठ के बनानी हो, कुछ भी बनाना हो, आप इजीली बना सकते हो। बस यही है, कंटेंट बनाने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम रुकना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा, सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि एकदम से चीज़ें नहीं चलती हैं। और अगर आपकी एकदम से चीज़ें चल गई तो सोच लो कि आपकी किस्मत अच्छी है, तो आप फिर डालते जाओ, आगे बढ़ते जाओगे। बाकी अभी मेरे फेस पे पसीने दिख रहे होंगे, एसी चल रहा है, एसी चलने के बाद भी देखो पसीने आ रहे हैं, इतनी गर्मी हो रही है दिल्ली के अंदर। एक्चुअली फ़ैन ऑफ है तो इस चक्कर में वो पूरा सर्कुलेट नहीं हो रहा है, और मेरे फेस के ऊपर प्रॉपर एक अच्छी खासी हैवी लाइट जल रही है तो उससे पूरी हीट आ रही है। तो अब एक काम करते हैं, आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का क्यू एन ए सेशन आपको पसंद आया होगा, तो लाइक कर देना, अच्छे अच्छे कमेंट कर देना। बाकी मुझे नेगेटिव वे से देखोगे तो नेगेटिव दिखूंगा, मुझे पॉजिटिव वे से देखोगे तो मैं आपको पॉजिटिव ही दिखूंगा, तो उसी हिसाब से आप कमेंट कर देना। बाकी अब कल वाली वीडियो में मिलते हैं। एक लगा है बहुत बड़ा झटका, तो क्या बताऊं मैं आपको, चलो वो मैं आपको कल वाली वीडियो में बताऊंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then good bye.